हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel technical India SMMK में। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे UP Scholarship के बारे में। जी हाँ दोस्तों, मेरे पास काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स कमेंट्स कर रहे हैं, क्वेश्चंस कर रहे हैं। क्वेश्चंस ये हैं कि UP Scholarship का जो परसेंटेज रूल है वो क्या है, यानी कि कितनी परसेंटेज होनी चाहिए UP Scholarship का बेनिफिट लेने के लिए। तो आज की इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल में इसी के बारे में बात करेंगे। आपको बताएंगे आपकी कितनी परसेंटेज होनी चाहिए क्लास 12th में प्रीवियस ईयर के रिजल्ट में कि आपको UP Scholarship का बेनिफिट मिल जाए। तो इस वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है अगर आपने UP Scholarship का फॉर्म फिल किया है और आप स्कॉलरशिप का बेनिफिट लेना चाहते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, और आप लोग चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिए। सो फ्रेंड्स, चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, पहले हम बात करते हैं कि आप लोग अपना स्टेटस कहां से देख सकते हैं UP Scholarship का। उसके बाद हम बात करेंगे कि परसेंटेज किस क्लास की देखी जाती है, यानी कि 12th class की परसेंटेज चेक की जाती है, 10th class की परसेंटेज चेक की जाती है, या फिर आपकी प्रीवियस ईयर का रिजल्ट चेक किया जाता है। जैसे कि अगर आप बीटेक थर्ड ईयर के स्टूडेंट हैं तो क्या आपकी सेकंड ईयर की परसेंटेज चेक होगी। तो चलिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन की तरफ, वहां पे आपको स्टेप बाय स्टेप बताते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे परसेंटेज रूल क्या है UP Scholarship का बेनिफिट लेने के लिए। सो गाइस, सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउजर ओपन करना है। वहाँ पे आपको सिंपली सर्च करना है sarkarijobfind.com। इसका डायरेक्ट लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, आप लोग वहाँ से भी जा सकते हैं और डायरेक्ट क्रोम ब्राउजर पर भी सर्च कर सकते हैं sarkarijobfind.com। जैसे ही आप इस पेज पर पहुंचेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, जहां पर आपको simply UP scholarship 2021 online form पर क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको यहाँ पे सिंपली नीचे आ जाना है। जैसे आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप लोग 4 से 5 लिंक्स देख सकते हैं जहाँ पर आप लोग UP Scholarship का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। प्लस आप लोग यहाँ से pre matric, post matric and post matric other than inter का फॉर्म लॉगिन करके अपना स्टेटस चेक कर सकेंगे जैसे ही स्टेटस का ऑप्शन आ जाएगा। प्लस आप लोग यहाँ से Official Website पर भी जा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए अब चलते हैं कैमरे की तरफ, आपको बताते हैं कि परसेंटेज रूल क्या है UP Scholarship का बेनिफिट लेने के लिए। सो गाइज, आप लोगों ने चेक कर लिया कि स्टेटस किस तरह से चेक करना है, कहां से रजिस्ट्रेशन करना है, ये सारी डिटेल्स। अब बात आती है कि परसेंटेज रूल क्या है। तो देखिए, यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं, परसेंटेज रूल जो है वो आपका 12th के बेस पर होता है, यानी कि 12th की परसेंटेज आपकी चेक की जाती है। हर साल आपके जो फॉर्म है सबसे पहले कॉलेज लेवल से वेरीफाई होती है, उसके बाद वो फॉर्म जो है डिस्ट्रिक्ट लेवल पर पहुंच जाते हैं। डिस्ट्रिक्ट लेवल पर आपका वेरिफिकेशन होता है। अगर 12th class में आपकी परसेंटेज 60 से कम है, यानी कि 60% से कम है, तो डिस्ट्रिक्ट वाले फॉर्म को वेरीफाई नहीं करते, आपका फॉर्म जो होता है डिस्ट्रिक्ट लेवल पर ही पेंडिंग रह जाता है और आपकी स्कॉलरशिप नहीं आ पाती। पिछले 2 साल से ऐसा हो रहा है, फॉर्म वेरीफाई नहीं होते, मगर लास्ट में 1 से 2 दिन पहले ही फॉर्म को वेरीफाई कर दिया जाता है, यानी कि 59%, 58% वाले जो छात्र हैं उनके फॉर्म भी वेरीफाई हो रहे हैं। मगर इस साल से सुनने में ये आ रहा है कि 60% से जिनकी कम है, यानी कि 59.9 भी परसेंटेज रहेगी, उनके फॉर्म को वेरीफाई नहीं किया जाएगा और आपकी स्कॉलरशिप नहीं आने की ये बात क्लियर है, जैसा कि अपडेट से पता चला है। ठीक है, अगर कोई भी अपडेट आती तो हम आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट कर देंगे। पिछले साल भी ये रूल आया था कि 60% से कम वालों की जिनकी परसेंटेज उनके फॉर्म वेरीफाई नहीं होंगे, मगर लास्ट के एक हफ्ते में सभी के फॉर्म वेरीफाई कर दिए गए थे। अब बात आती है वो कॉलेजेस जिन्होंने परसेंटेज रूल रख रखा है, यानी कि प्रोफेशनल कोर्स में 60% से जिनकी कम है उनको एडमिशन नहीं देते कुछ कॉलेजेस वाले, मगर मैनेजमेंट कोटा स्पेशल कोटा से एडमिशन मिल जाता है। ऐसे छात्रों की तो scholarship नहीं आने की, क्योंकि वो कॉलेज वाले ही फॉर्म को वेरीफाई नहीं करते। ये बात बिल्कुल क्लियर है। तो यहाँ पे जो आपकी सेकेंड ईयर फर्स्ट ईयर, यानी कि अगर आप बीटेक के स्टूडेंट हैं फाइनल ईयर के या थर्ड ईयर के, तो यहाँ पे first year second year third year की परसेंटेज नहीं चेक की जाती, सिर्फ 12th class की परसेंटेज चेक की जाती है फॉर्म वेरिफिकेशन के टाइम। और इस बात का आपको ध्यान रखना है, 10th की परसेंटेज भी काउंट नहीं होती, सिर्फ 12th class की परसेंटेज चेक की जाती है फॉर्म वेरिफिकेशन के टाइम। और अगर किसी भी तरह की कोई भी अपडेट आती है तो हम आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट कर देंगे। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिए। Thank you friends, have a nice day.